Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं बासी बची हुई रोटियों से बहुत ही हेल्दी टेस्टी सा नाश्ता, जिसे कि बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है ये आलू। ये एक मीडियम साइज़ का आलू है जिसे कि हमने अच्छी तरह से बॉईल किया है और इसे छीलने के बाद इसे हमने ग्रेट कर लिया है। इसे ग्रेट करना ज़रूरी है क्योंकि हमें इसमें कोई चंक्स नहीं चाहिए। कटा हुआ प्याज डाल लेते हैं, कटी हुई टमाटर, कटा हुआ कैरेट और यहाँ पे थोड़ा सा धनिया का पत्ता। आप चाहें तो इसमें कैप्सिकम का यूज़ कर सकते हैं और सब्जियों को क्वांटिटी जो है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं। एक कटी हुई हरी मिर्च डाल लेते हैं, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इसमें डाल लेते हैं वन फोर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम इसमें चाट मसाला डाल लेते हैं, इससे काफ़ी ज़्यादा चटपटा बनेगा। फ्रेंड्स, अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। चाट मसाले में नमक होता है तो उस हिसाब से आप इसमें नमक का यूज़ करें। इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है और ये हमारा आलू का स्टफिंग बन करके तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पे सॉस बनाने का तैयारी कर लेते हैं। चार चम्मच हमने इसमें टमाटो केचप लिया है और अब हम इसमें डाल लेते हैं आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच ऑरिगेनो। अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप इसमें चाट मसाले का यूज़ कर सकते हैं या इसे स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने तीन से चार लहसुन की कलियों को ग्रेट करके ले लिया है। और ये जो सॉस बन के तैयार होगा वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और इस नाश्ते का जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो ये हमारी स्टफिंग और सॉस दोनों ही तैयार हो चुकी है। तो अब हम रोटियों को में इन सबको लगा लेते हैं। तो यहाँ हमने चार रोटी ली है। आप फ्रेश रोटी या बासी रोटी कोई भी रोटी ले सकते हैं इसके लिए। तो अब इन रोटियों में हम सॉस लगा लेते हैं। और अगर आप इस तरह से सॉस को रेडी नहीं करना चाहते हैं तो सिंपली आप टमाटो केचप भी लगा सकते हैं। पर इस तरह से जो हमने सॉस को तैयार किया है इससे इस नाश्ते का टेस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। एक एक चम्मच इस सॉस को हम सारी रोटियों में लगा लेते हैं। तो इन चारों रोटियों में हमने सॉस लगा लिया है। अब हम इसमें स्टफिंग डाल लेते हैं। तो ये जो आलू का स्टफिंग है उसे हमने तीन हिस्सों में बांट लिया है और तीन रोटियों में हम इस स्टफिंग को डाल लेंगे और इस तरह से हम इसे फैलाते जाएंगे। बहुत ज़्यादा मोटी लेयर हमें इसमें नहीं रखनी है, थोड़ा सा पतला ही लेयर इसमें हमें रखना है।
इस तरह से फैलाते हुए हमने इसे अच्छी तरह से रोटियों में लगा लिया है। फ्रेंड्स, आप इस स्टफिंग में आपकी पसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं जिसे कि कच्चा खाया जा सकता है। तो अब हम इसमें चीज़ डाल लेते हैं। तो आप ग्रेट किया हुआ चीज़ इसमें यूज़ कर सकते हैं या तो इस तरह से चीज़ स्लाइस का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ चीज़ स्लाइस को हम इस तरह से तोड़ तोड़ के डाल देते हैं। चीज़ डालने के कारण इस नाश्ते का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और बच्चों को ये खासकर बहुत ज़्यादा पसंद भी आती है। तो एक एक रोटी में हम एक एक चीज़ स्लाइस डालेंगे। तो तीन रोटी में हमने इस यहाँ पे स्टफिंग का यूज़ किया है, तो यहाँ पे हम तीन चीज़ स्लाइस डालेंगे। तो एक रोटी में हमने यहाँ पे चीज़ स्लाइस डाल लिया है। अब हम इसी तरह से दूसरी रोटी में भी चीज़ स्लाइस को तोड़ते हुए डाल लेते हैं। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो उसे आप ग्रेट करके यूज़ कर सकते हैं। और ये जो नाश्ता है वो सुबह के नाश्ते में आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी होता है और इतने में दो लोगों का पेट बिल्कुल अच्छी तरह से भर जाता है। तो ये दूसरी रोटी में भी हमने इस तरह से चीज़ को लगा लिया है और अब तीसरी रोटी में भी हम इसी तरह से इसे लगा लेते हैं। तो ये देख सकते हैं कितनी आसानी से बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस सा नाश्ता हमारा तैयार हो रहा है। और यहाँ पे तीनों रोटियों में हमने चीज़ स्लाइस को लगा लिया है। अब एक रोटी हम लेके दूसरी रोटी में इस तरह से रख देते हैं और जो तीसरा रोटी है उसे भी हम इसी में रखेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने रख लिया है। तो तीन रोटियां हो गई और ये जो चौथी रोटी बची है इसमें हमने सिर्फ सॉस को ही लगाया था, तो इसे हम इस तरह से इसमें कवर कर देते हैं। ये देखिए, तो ये पूरी हमारी चार ही चार रोटियां जो है वो यहाँ पे यूज़ हो चुकी है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पैन में हमने दो चम्मच ऑयल को गर्म किया हुआ है और ऑयल यहाँ मीडियम गर्म हो चुका है। इसमें हम इस रोटी को रख देते हैं, ढक देते हैं और इसे धीमी धीमी आंच में हम पकने के लिए छोड़ देंगे। इससे ये जो रोटी है वो बहुत ही अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाएगी और अंदर जो चीज़ हमने यूज़ किया है वो भी मेल्ट हो जाएगा। तो थोड़ी देर में हम इसे पलट लेते हैं। तो बिल्कुल सावधानी से हमने इस तरह से इसे पलट लिया है और यहाँ आप देख ही सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी हुआ है। फिर से इसे हमने ढका है और दूसरी तरफ भी ये अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो ये हमारा जो नाश्ता है दोनों तरफ से अच्छी तरह से ये क्रिस्पी हो चुका है और जो चीज़ है वो भी बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पे मेल्ट हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं।
और अब हम इसे काट करके देखेंगे ये अंदर से कैसा लग रहा है। ये देख सकते हैं, ये देखने में ही कितना टेम्पटिंग लग रहा है। और इसे हम अब कट करके चेक करते हैं कि कैसा है। रोटी बहुत ही अच्छी तरह से क्रिस्प हुई है, देख ही सकते हैं आप, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी हुआ है। और इसमें जो हमने चीज़ डाला है इसके कारण इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा पिज़्ज़ा की जैसा भी आता है। तो इस तरह से हमने इसे चार हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है और ये अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये हमारा नाश्ता तैयार हो चुका है और आप यहाँ देख सकते हैं कितना ज़्यादा कलरफुल लग रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रोटियों की नाश्ते की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.